नमस्कार, फैक्ट फ्लैश न्यूज़ में आपका स्वागत है। और बात करें भारत की तो भारत में क्रिकेट एक धर्म है, क्रिकेटर एक भगवान है और क्रिकेट का यदि स्वर्ग कहा जाए तो वो Vadodara है। Vadodara Baroda Cricket Association का अब खुद का मैदान हो गया है और जिसका इंतजार क्रिकेट प्रेमी काफ़ी सालों से कर रहे थे। आज़ादी पहले का क्रिकेट बोर्ड है और कभी ऐसी भारतीय टीम नहीं बनी जिसमें Vadodara का कोई क्रिकेटर ना हो। अ, अब Vadodara में भी मैच होंगी क्योंकि मैच का इंतज़ार हमेशा Vadodara को रहा है और अभी तक जो मैदान नहीं था अब वो बनके तैयार है और इतना खूबसूरत मैदान है और इसमें जो सुविधाएं होंगी वो अत्याधुनिक सुविधाएं होंगी और इसको अब 12 तारीख को यहाँ पर एक पहली मैच भी खेली जाएगी। इस मैच से पहले इस मैदान के बारे में और इस खुशी के बारे में चर्चा करने के लिए हमारे साथ BCA से ही, अ, सारे सदस्य जुड़े हुए हैं। सत्यजीत गायकवाड़ जी हैं। अ, सबसे पहले सर आप ही बता दीजिए कि आज का दिन कितना महत्व का दिन है।
आज हमारे लिए <clears throat> एक गर्वान्वित दिन है। गर्व महसूस कर रहे हैं कि 1936 में बीसीसीआई की स्थापना होने के बाद चौरासी साल के बाद आज पहली बार हम अपने खुद की मालिकी के ग्राउंड पे खड़े हैं। और तब से लेके आज तक Baroda Cricket Association ने कम से कम 50 क्रिकेटर्स दिए इंटरनेशनल लेवल पे, जिन्होंने Baroda का नाम भारत के लिए रोशन किया, विश्व में रोशन किया। आज खुशी इसलिए भी हो रही है कि Baroda में चंद सालों में stadium भी अपना खुद आएगा। जो इंटरनेशनल मैचेस Baroda को पहले मिलती थी वो बीसीसीआई के रूल्स के मुताबिक बंद हो गई थी, वो फिर से शुरू हो जाएगी चंद सालों में। उसके साथ-साथ हम आज एक इंटरनेशनल लेवल का cricket ground बनाकर इंटरनेशनल मैच रेडी हो चुके हैं और मैं मानता हूं कि इसका एडवांटेज Baroda के लोकल क्रिकेटर्स को इतना बड़ा मिलेगा, क्योंकि इस ग्राउंड पे, इस ग्राउंड की विकेट इस स्तर पे खेलने के बाद वो कहीं भी जाएंगे तो उनको ऐसा नहीं लगेगा। पहले तो इतने अच्छे ग्राउंड्स नहीं थे, गंदी विकेट्स, गंदे ग्राउंड। हम अभी तक जितना भी क्रिकेट खेले वो किसी के ग्राउंड पे खेले, चाहे वो रिलायंस के ग्राउंड पे खेले, चाहे मोतीबाग के ग्राउंड पे खेले। उसके बाद बीसीसीआई ने इन ग्राउंड का मेंटेनेंस लेके इन, इंटरनेशनल लेवल के विकेट ज़रूर बनाई, लेकिन अपना ही ग्राउंड पे खेलने का एक गर्व अलग होता है। और मैं समझता हूँ कि यहाँ तीन ग्राउंड्स होने वाले हैं, काफ़ी प्रैक्टिस विकेट्स बनी हैं जो बताएंगे दूसरे मेरे साथी लोग। तो मैं समझता हूँ कि हमारी जो क्रिकेटरों की हुनर है, चाहे वो लड़के हों या लड़कियाँ हों, उनको, उनके हुनर को उभरने का आज ये मौका मिला है। और हम ये मानते हैं कि 12 तारीख के जो पहली मैच टी ट्वेंटी की यहाँ वाइट बॉल की होने वाली किरण मोरे टी ट्वेंटी लीग, उससे Baroda के खुद के ग्राउंड पे अपनी मैच खिलाने का एक इतिहास रचा जाएगा। और मैं समझता हूँ हम सब उस इतिहास के साक्षी होंगे। वो आने वाले 100 साल तक एक इतिहास बना के लिखा जाए।
सर, कोई भी मैदान होता है उसका ग्राउंड, उसकी घास और ख़ास करके जब चर्चा होती है उसकी पिच की, क्योंकि कोई भी टीम जब कहीं जाती है तो पिच की चर्चा करती है, पिच कैसी बनी है। सर बताएंगे पिच कैसी बनाई है आपने?
ये ग्राउंड है, ग्यारह विकेट है और ग्यारह विकेट पे सब बाउंसी विकेट होगा जो यूज़ किया करते हैं हम मट्टी वो मोती बाग में एलम्बिक में वही सेम यूज़ किया वो वो ग्राउंड पे भी बाउंसिंग विकेट और ये थ्री लेयर विकेट हुए।
हम्म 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 हम्म
फ़र्स्ट चार इंच नीचे ग्रेन्यूल्स आता है, फिर चार चार इंच लोमी सेंट आता है, फिर मेन विकेट का आता है।
हम्म हम्म। सर, सबसे पहले जब क्रिकेट शुरू होता है तो जो कैमरेज होते हैं वो विकेट पर होते हैं और विकेट पर काफ़ी सारी चर्चा होती है। हमारे जो दर्शक हैं जो क्रिकेट को थोड़ा बहुत जानते हैं या समझना चाहते हैं कि क्या देखते हैं इस पिच पे, क्या देखते हैं आप लोग?
कितना मॉइस्चर है, सॉफ्टनेस कितना है, हार्डनेस कितना है, वो देखते हैं।
हार्ड
मॉइस्चर होता है तो विकेट लाइव रहती है।
ये ये विकेट को देखकर अभी आप क्या कह सकते हो, यदि यहाँ पर कोई मैच हो तो किस तरह की मैच?
हम्म लाइव विकेट है तो लाइव विकेट बाउंस भी मिलेगा और बेस बेसमैन को भी अच्छा रहेगा।
लाइव विकेट है। सर आप सर आप कुछ पिच के बारे में, आप मैदान के माहिर हैं।
देखो, ये जो पिच बनी है ना, ये थ्री लेयर विकेट है जो बीसीसीआई के नॉर्म्स के हिसाब से बनी है। जो पिच का जो प्रोफाइल है वो 16 इंच है। तो 16 इंच को कैसे बाइफरकेट किया है, हम 16 इंच का गड्ढा बनाया है, चार इंच के जो नीचे वाला जो लेयर है वो टू एम एम बड़े ढेले की रेत डालते हैं उसको चार, उस पर उसको पानी से लेवल करते हैं, पानी छिड़क के बाद में उसके बाद में फोर इंच लोमी सैंड होता है, उसमें 90 परसेंट वन एम एम रेत होता है और टेन एम एम छनी हुई अपनी मिट्टी होती है, उसको लोमी सैंड बोलते हैं। वो भी एक लेयर डालते हैं और बाकी अभी आठ बचा तो आठ इंच का लेयर जो है वो सॉइल का रहता है। तो ए ए लेवल आ गया। उस पर हम एक स्पेशल टाइप का ग्रास होता है, बरमूडा ग्रास बोलते हैं, वो उसका बॉटनिकल नंबर है फोर वन नाइन, उसको बिछाया गया है। उसका जो ग्रोथ है, उसका जो रेजिस्टेंसी है, रीग्रोथ का उसका जो हैबिट है, ब्यूटीफुल है। उसके बाद में उसका रोलिंग वाटरिंग वगैरह होके अभी जो आप देख रहे हैं ऐसी पिच बन जाती है।
चार विकेट म्हणजे काय झालं?
उसमें हमको उसको हार्डनेस रखना है, मॉइस्चर भी थोड़ा रहना चाहिए, ग्रास भी रहना चाहिए।
एक्सप्लेनेशन है चार।
ग्रास इतना नहीं रखना चाहिए, थोड़ा कम रहेगा तो ये ट्वेंटी ट्वेंटी मैच है, तो वो सब वासु जी देख लेते हैं।
वासु जी, बात करें तो कोई भी ग्राउंड में एक प्रैक्टिस सेशन भी काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है।
हम्म।
जब यहाँ पर खिलाड़ी आएंगे तो प्रैक्टिस सेशन का क्या इंतजाम है?
प्रैक्टिस उन्नीस विकेट है वहाँ पे।
वहाँ पे बनाया।
हम्म हम्म।
वहाँ उन्नीस विकेट के साथ एक दो एस्ट्रो टर्फ है, दो सीमेंट विकेट है और वहाँ पे फाइव अभी बॉम्बे जाना है, बॉम्बे के विकेट पे खेलना है तो बॉम्बे सॉइल की पाँच विकेट है। इधर बड़ौदा सराउंडिंग होगा तो ये रेड सॉइल का होगा और नॉर्थ में जाते तो ब्लैक सॉइल मिलता है तो छः ब्लैक सॉइल का भी विकेट है। जहाँ जाने का, उस जोन में जाने का उस हिसाब से वो विकेट है बनाए।
यानी जहाँ पर खिलाड़ी जाना चाहते हैं उसके पहले उस तरह की यहाँ पर प्रैक्टिस होगी।
हाँ उस तरह के विकेट मिलते हैं। और ये विकेट से बाउंड्री का लेवल बाईस यार्ड और बाईस इंच नीचे पक्का स्लोप दिया है ग्राउंड का।
हम्म, हम्म। शीतल जी हमारे साथ है। शीतल जी, वाइस प्रेसिडेंट हो, आपके जन्म से पहले क्रिकेट बोर्ड बन गया था और मैदान का इंतजार था। कितने सौभाग्यशाली हो का वाइस प्रेसिडेंट और शुरुआत हो रही है।
मैं तो BCA में 2004 से एक्टिव था, लेकिन वाइस प्रेसिडेंट की पोस्ट एक साल पहले ही मिली है। ये ग्राउंड तो 2014 में ही खरीदा गया था, जगह खरीदी गई थी 2014 में। 2017 में उसका नॉन एग्रीकल्चर ऑर्डर आया था और उसके बाद 2019 में हमारी जो अभी टीम है वो इलेक्ट होके आई है। 2019 में हमारे आने के बाद हिस्टोरिकली पेंडिंग पांच एजीएम हमने क्लियर की थी with the help of our apex council members और BCA के मेंबर्स। वो पांच एजीएम पेंडिंग थी, इसलिए हमको पैसे नहीं मिल रहे थे। तो लक ऐसा है कि उसी में हमारे आने के बाद ये सब पेंडिंग चीज़ें ख़त्म हो गई और जो फंड बीसीसीआई से लेना था हमको, जिसमें ग्राउंड का भी खर्चा आता है, क्योंकि बीसीसीआई हमको मैचिंग ग्रांट देती है। समझो हमने हंड्रेड करोड़ स्पेंड किए तो पचास करोड़ बीसीसीआई देती है, तो इंफ्रास्ट्रक्चर फंड होता है वहाँ उनका, तो वो सब एलिजिबिलिटी हो गई है। और इसलिए मैं ऐसा नहीं कह सकता कि ये हमारे हमारी अकेले की कोई लक है, सबका लक है, क्योंकि ये सपना तो कभी तो पूरा होना ही था।
सर, कोई भी कार्य जब होता है तो एक सवाल पूछा जाता है, कितना खर्च हो रहा है इस stadium के पीछे, कितना खर्च हो गया है और कितना करेंगे?
अभी तक अभी तक ज़मीन, ये ज़मीन 45 एकड़ है। फोर्टी फोर्टी अपनी जो मोटेरा की ज़मीन 63 एकड़ से, लेकिन मोटेरा का stadium एक लाख दस हज़ार का है, हमारा थर्टी थाउजेंड का है, तो वो हिसाब से ये जगह ज़्यादा है। और अभी तक हमने 25 करोड़ स्पेंड किए हैं ऑलरेडी, और हम ये दूसरा 100 करोड़ हम स्पेंड करेंगे stadium के लिए, तो करीबन 125 से 130 करोड़ रुपए में सब चीज़ें तैयार हो जाएगी।
सर, कब तक ये हो पाएगा? क्योंकि पूरा अभी तो मैदान बन गया, अभी यहाँ पर क्या क्या जो कॉम्प्लेक्स जैसे कि कोई लाइट लगाना, ये कब तक हो जाएगा?
दो दो साल में, दो साल में ख़त्म हो जाएगा और 2023 की वर्ल्ड कप की मैच यहाँ आएगी, ऐसा हमको आशा है।
दो साल में हो। सर, इनको आशा है, आपको क्या लगता है कितना इंतजार है लोगों को Vadodara में कोई मैच आ जाए ऐसा?
<clears throat> मुझे पूरा विश्वास है कि जिस तरह से ये नई कमेटी काम कर रही है, उसको देखते हुए ये नवी नई कमेटी को आने से एक साल हुआ, अभी एक साल तीन महीने हुए, उसमें हमने ये ग्राउंड का जो प्रिपरेशन है पूरा ग्राउंड इंटरनेशनल रेडी कर दिया एक ही साल में। जैसे शीतल भाई ने बताया पेंडिंग एजीएम थी, इस वजह से पैसे की कमी थी, वो भी ख़त्म हो चुकी है। तो मैं समझता हूँ कि विश्वास के साथ कहना चाहता हूँ कि अगर कोई कोताही नहीं हुई तो पक्का 2023 का वर्ल्ड कप का एक दो मैच बड़ौदा में ज़रूर खेला जाएगा और हम उसकी कोशिश में आज से लगे लग चुके हैं।
सर, आपसे एक सवाल पूछूँगा कि जिस तरह से पहले कहा जाता था कि BCA में खेल हो रहा है, एक्चुअल खे, खेल क्रिकेट के मैदान में होना चाहिए, अब इस जब ये मैसेज जाएगा कि मैदान बन चुका है बन, तो क्या लोगों का नज़रिया बदलेगा? ऐसा लगता है आपको कि अब कुछ सही में क्रिकेट हो रहा है?
अभी जो आज की टीम है हमारी, प्रणव अमीन हमारे चेयरमैन है BCA के, मतलब प्रेसिडेंट है, उनके अंडर में जो टीम है उसके अंदर हमारे सदस्य भी है और कुछ विपक्ष के सदस्य भी है, लेकिन हमारे अंदर जो भाईचारा है उसके अंदर जो हमारी मीटिंग होती है उसके अंदर सब लोग का पूरा पूरा सहयोग रहता है। और ये इतना बड़ा कार्य जो होता है वो किसी एक व्यक्ति से एक समूह से नहीं होता है। जब सारे लोग इकट्ठे होते हैं, जब सारी शक्तियाँ एक साथ जुट जाती है, उसके बाद में ऐसा एक ऐतिहासिक कार्य होता है। और आज हम उस कगार पर खड़े हैं जहाँ पर ये सिद्धि हम दो साल के अंदर प्राप्त करेंगे। हमारे यहाँ आर्किटेक्ट का भी चयन हो चुका है और पीएमसी जो कंपनी होती है, जो ये सब टेंडर वेंडर निकालते हैं, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट कंपनी जो बोलते हैं, वो उनका भी चयन हो गया है और काम काफ़ी आगे बढ़ चुका है। और हमारी जो सत्यजीत भाई के साथ में जो मीडिया टीम है, शीतल भाई हमारे वाइस प्रेसिडेंट है, बहुत ही एक्टिव है, वासु भाई और हमारे जो दशरथ भाई है वो ग्राउंड का पूरा देखते हैं। तो हमारा जो काम है वो अलग अलग हिस्सों के अंदर बढ़ चुका है और हर एक आदमी अपने दायरे के अंदर रह के काम करने की कोशिश कर रहा है, जिसकी वजह से हम एक दूसरे के दायरे के अंदर नहीं आते और अपना अपना काम करते हैं। ये लोग ग्राउंड के ऊपर ही होते हैं और ग्राउंड का ही सिर्फ काम देखते हैं। तो आज ये जो ऐतिहासिक ग्राउंड हम देख रहे हैं, इतना बढ़िया ग्राउंड देख रहे हैं, इनकी रात दिन की कड़ी मेहनत की वजह से शीतल भाई हमारे जो वाइस प्रेसिडेंट है वो बहुत ही सब जो हमारी एपेक्स कमेटी के मीटिंग होते हैं और हमारे जो दूसरी सब चर्चा होती है उसके बाद में उसको कैसा आगे ले जाए उसके लिए सतत कार्यशील रहते हैं। सत्यजीत भाई हमारे मीडिया के इंचार्ज है, प्रेसिडेंट है, कमेटी के सेक्रेटरी मतलब ये है तो चेयरमैन है, तो वो ये मीडिया के साथ में हम क्या कर रहे हैं वो मीडिया तक पहुंचने के लिए मतलब मेंबर्स तक और बड़ौदा की जो पूरी जनता है उन तक जो मैसेज हम पहुंचाना चाहते हैं वो इतना बखूबी से पहुंचाते हैं कि आजकल अगर आप देखेंगे तो मीडिया के अंदर इतना पॉजिटिव कवरेज आ रहा है और हमको बहुत ही आनंद है कि एक ज़माना था जब काफ़ी नेगेटिविटी थी BCA के लिए प्रेस और मीडिया के अंदर, लेकिन आजकल इतना बढ़िया उनके आने के बाद में उन्होंने संबंध भी अच्छे रखे, ट्रांसपेरेंसी रखी है, मीडिया के साथ कंटिन्यूस इंटरेक्ट करते हैं। रात को 12 बजे भी अगर उनको कोई कॉल करता है तो वो इमीडिएटली फ़ोन लेते हैं और जो भी मतलब उनके नॉलेज में है और BCA के अंदर जो भी चलता है उसके बारे में जो भी आ, उनके पास इंफॉर्मेशन होती है उसके बेसिस पे वो इमीडिएटली शेयर करते हैं। उसकी वजह से क्या हो गया कि मीडिया के साथ में भी संबंध बहुत अच्छे हो गए और ये जो 12 तारीख को हम मैच खेलने वाले उसके अंदर मीडिया को भी हमने आमंत्रित किया है और हमें आशा है कि सारी मीडिया हमारे साथ में रहकर इस जो ये यहाँ पर जो stadium बनने वाली जो भूमि है उसके अंदर बड़ौदा की जो पब्लिक है जो इतने साल से इंतज़ार कर रही है उनको ये 2023 तक वर्ल्ड कप मैच और उसके आगे आने वाले सभी मैच देखने का सौभाग्य प्राप्त होगा।
सतीश भाई, काफ़ी तारीफ़ कर दी मीडिया की, अ, मीडिया अपना काम कर रही है, लेकिन मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि भारत का जब भी भारतीय टीम बनी है, कोई एक प्लेयर तो टीम में, आपने जैसे बताया 50 प्लेयर गए हैं, लेकिन ऐसा, अ, मैं बोल सकता हूं मुझे पूरा कि आईपीएल हो या रणजी मैच है, वहाँ हमारा परफॉर्मेंस गिरा, तो ये जब बनने के बाद सुधर सकता है?
हाँ बिल्कुल, क्योंकि जैसे बताया गया कि नई कमेटी जो बनी है उसके बाद जो चेंजेस किए हैं, जैसे देव वॉटमर जी को हमने चीफ क्रिकेटिंग डायरेक्टर पे लगाया, अंजू जैन को महिला कोच लगाया, ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर के कोचेज़ हैं, उनके साथ उनका ही सपोर्ट स्टाफ हमने उनको अलाउ किया है। ये देखते हुए मुझे लगता है कि जो कदम हमने लिए हैं वो एक बेहतरीन कदम है, लेकिन कोई भी टीम का एक विनिंग कॉम्पोजिशन बनने को एक दो साल, तीन साल, चार साल लगते हैं। एक साल में कोई कोच या कोई टीम को कन्वर्ट नहीं कर सकता। बड़ौदा के पास बहुत टैलेंट है, उस टैलेंट को भी हॉर्न करने की ज़रूरत है। उसके लिए जो साधन चाहिए वो साधन हमने लाके बसाए हैं। कोरोना की वजह से आठ महीने से कोई गेम नहीं हुआ, कोई प्रैक्टिस नहीं हुई, कोई स्किल सेट इम्प्रोवाइजेशन का कुछ नहीं हुआ, सिवाय फिजिकल ट्रेनिंग हम कुछ करा नहीं पा रहे। लेकिन हमने कहीं पर भी चूक नहीं रहे। हमारे जितने भी क्रिकेटर्स मरिटेड है, BCA की लिस्ट में है एज टैलेंटेड क्रिकेटर्स, उनको हमने ट्रेनिंग पे लगा के फिटनेस उनका फिट रखा है ताकि कभी भी कभी भी बीसीसीआई टूर्नामेंट अनाउंस हो और हमारी टीम को खेलना का आए। हाँ, ये ज़रूर है कि पिछले दो तीन साल से रणजी ट्रॉफी हम हमको आदत हो चुकी है कि हर टूर्नामेंट के फाइनल में पहुंचने की, आखिरी दो तीन साल में हम वो नहीं कर पा रहे, लेकिन उसका कारण ये होता है कि मेन प्लेइंग पठान बंधु उनके एज हो गए, उनकी रिप्लेसमेंट करनी है, एक कॉम्बिनेशन चेंज होता है, तो कॉम्बिनेशन बनने को दो चार साल लगते हैं। जैसे आज भारतीय टीम टी ट्वेंटी की वर्ल्ड की नंबर वन टीम है, एक समय में ऑस्ट्रेलिया को हमने बीट करके टेस्ट रैंकिंग में नंबर वन थे, अब सिस्टम चेंज हुई तो हम रैंकिंग में पीछे गए। लेकिन ये जो धोनी जी के साथ, सौरव जी के साथ से सिलसिला शुरू हुआ, धोनी ने बरकरार रखा और विराट कोहली उसको आगे बढ़ा रहे। विराट के बाद क्या, उसकी भी हम सोचते हैं तो एक से एक क्रिकेटर पैदा हो रहे हैं, लेकिन एक विनिंग कंपोजिशन बनाने के लिए समय जाता है और टैलेंटेड लोग इकट्ठा होके ही विनिंग कंपोजिशन बनता है। जैसे अमर पेटीवाले जी ने कहा कि भाई मैं हम मीडिया संभालते ये चलता, मैंने ये देखा कि आज ये stadium की बात को लेके, ग्राउंड को लेके जितने भी मीडिया से मैंने बात की, जितना भी बड़ौदा की जनता से बात किया, सब कह रहे हैं हमारा stadium बन रहा है। एवरीवन इज़, अरे हर हर जो पिलर्स हैं समाज के, वो सोच रहे हैं हमारा stadium बन रहा है, BCA का नहीं। नागरिक सोचता है हमारा stadium, मीडिया सोचता है हमारा stadium बन रहा है। ये जो भावना हम देख रहे हैं वो देख के लगता है कि हम पक्का इस आ, हम कामयाबी पाएंगे एक अच्छा stadium बनाने, क्योंकि सबके वेल विशेज़ है, हर नागरिक के वेल विशेज़ है, हर मीडिया के बंदे की है, चाहे वो कैमरामैन हो, चाहे वो रिपोर्टर हो, चाहे वो एडिटर हो, हर एक की एक वेल विशेज़ हमारे पीछे जुड़ी है कि बड़ौदा का एक अपना stadium होना चाहिए। और मैं समझता हूँ कि ये बेस्ट विशेज़ हमारे साथ है, इसीलिए ये नई बनी बनी कमेटी को इतना ईश्वरीय साथ भी मिल रहा है।
खूब खूब धन्यवाद और हमारी भी दुआ आपके साथ है और आशा रखते हैं कि जिस तरह से ये क्रिकेट बहुत जल्द बन के तैयार हो गया है, वैसे ही हमारी एक टीम अच्छी बन के तैयार हो जाए और क्रिकेट के मैदान के साथ साथ हमारी जो टीम है उसकी भी चर्चा पूरे देश में हो और हमारे जो Vadodara के खिलाड़ी हैं वो तो देश और विदेश में पहचाने जाते हैं, मगर जो रणजी में हमारा परफॉर्मेंस बिगड़ा है वो परफॉर्मेंस भी अब ठीक हो जाए, ऐसी ही दुआ करेंगे।